आप देख रहे हैं निउस लीडर्स सच है तो खबर है आनन फानन में पता चल रहा था कि महिला की सांसे चल रही है जिसके बाद उसे सेंधवा के नीजी हॉस्पिटल ले जाए गया है जहां डॉक्टरों ने उसे ब्रत खोशित कर दिया आपको बता दू कि घटना अलसुभा की है और घटना के बाद लोगों की भारी भीड जमा है मरतक का नाम बंदना पिता वेचान ग्राम निवासी बाबदर की रहने वाली ये महिला है पती के साथ महेश कनोजे के साथ किराई के मकान में रामकटुरा शेत्र में रहती थी और पढ़ाई भी करती थी ऐसा बताय जा रहा है लेकिन फासी लगाने का कारण क्या है फिलाल पता नहीं लग पाया है पुलिस पूरे मामले की जांच में लगी हुए लेकिन सेंदवा के सिविल हॉस्पिटल में परीजनों की भारी भी जमा हुई है बहीं परीजनों का रो रो कर बुरा हाल भी है बड़ी घटना है रामकटुरा शेत्र में इससे पहले भी एक और घट कर लिए फासी का कारें फिलहाल अभी पता नहीं चल पाया है